नमस्कार मित्रों, desirepoint चैनल के इस नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और हम आज के इस वीडियो लेक्चर में कक्षा 10 की N C E R T math की प्रश्नावली 4.3 का अध्ययन करेंगे। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने पहले प्रश्न का अध्ययन कर लिया था और आज हमें दूसरे प्रश्न का अध्ययन करना है। दूसरा प्रश्न क्या कहता है कि उपयुक्त प्रश्न एक में, यानी ये जो चारों समीकरण दिए हैं, दिए गए द्विघात समीकरणों के मूल द्विघाती सूत्र का उपयोग करके ज्ञात कीजिए। यहाँ पे देखिए, द्विघाती सूत्र का उपयोग करके ज्ञात करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। और एक बात, जो कुछ भी आपके डाउट्स रह गए हैं उन्हें इस वीडियो के लास्ट में मैं बताऊंगा। तो पहला प्रश्न है two x square minus seven x plus three is equal to zero, जिसे द्विघाती सूत्र का उपयोग करके ज्ञात करना है क्या, मूल। ध्यान से समझिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए, हमारा समीकरण है two x square minus seven x plus three is equal to zero. चलिए मैं इसे आपको दो स्टेप में समझाता हूँ। सबसे पहले आपको काम क्या करना है, आप लिखेंगे स्टेप वन। आपको लिखना नहीं है, ये सिर्फ समझाने के लिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। स्टेप वन में क्या है कि हमें ए, बी और सी ढूंढना है। ये जो यक्स स्क्वायर के आगे होती है संख्या, वो होती है ए, ठीक है, और जो ये केवल यक्स है उसके आगे संख्या होती है वो होती है बी, और ये जो अकेली संख्या होती है वो होती है सी। ये मैंने पिछले वीडियो लेक्चर में भी बताया था, यानी जब हम थ्री पॉइंट सॉल्व कर रहे थे तब। तो ए क्या होता है, जो यक्स स्क्वायर के आगे होता है, बी क्या होता है, जो यक्स अकेले के आगे होता है, और सी क्या होता है, जो सबसे लास्ट में होता है। तो यहाँ पे ए क्या है, चिन्ह के साथ लिखा जाता है। यक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, टू है, तो इसका मतलब ए टू है। बी की बात करें तो यक्स का गुणांक क्या है, यक्स का गुणांक है माइनस सेवन, मैंने कहा ना चिन्ह के साथ आपको लिखना है। और सी क्या है, सी है थ्री। सबसे पहला काम आपको करना है कि यक्स स्क्वायर का गुणांक, यक्स का गुणांक और ये जो थ्री है इन्हें ए, बी और सी के रूप में लिखना है। तो ए होता है जो यक्स स्क्वायर का गुणांक होता है, बी होता है जो यक्स का गुणांक होता है, और सी होता है जो सबसे लास्ट में होता है। और इन्हें हमेशा आपको चिन्ह के साथ लिखना है। अब आगे आपको कुछ भी नहीं करना, स्टेप टू मैं बता रहा हूँ। अब ये सवाल बहुत ज़्यादा आसान हो गई। एक सूत्र होता है, ये सूत्र है जिस सूत्र में रखकर आपको सॉल्व करना है कि माइनस बी, उसके बाद plus minus under root b square minus four a c upon two a. अब देखिए भैया, बहुत ध्यान से समझिएगा, यक्स तो यक्स के जैसा ही रहेगा, बराबर बी के स्थान पे बी का मान रखना है, तो एक माइनस इसके पास पहले से है, ठीक है, तो हमेशा संख्या रखने से पहले, बी का मान रखने से पहले आप ब्रैकेट लगा दिया करेंगे, क्योंकि यहाँ पे पहले से माइनस है। तो अब देखिए बी का मान क्या है, बी का मान है माइनस सेवन, ठीक है, उसके बाद plus minus under root b square, b का मान क्या है माइनस सेवन, और माइनस सेवन का square minus four into a का मान टू है इंटू सी का मान थ्री है, पूरे का बटा है टू ए, टू और ए का मान है टू। ठीक है, इतनी बात समझ में आई, ध्यान से समझिएगा। आगे देखिए, यक्स इज इक्वल टू ये माइनस था अंदर जाएगा, ये सेवन प्लस का सेवन हो जाएगा, फिर उसके बाद प्लस माइनस अंडर रूट। देखिए इसका मतलब है कि सात का सात में गुणा, तो माइनस सात गुणे माइनस सात करेंगे तो माइनस माइनस का गुणा हमेशा प्लस होता है और सात सात का गुणा यानी फोर्टी नाइन, सात सता उनचास, तो यहाँ पे हो गया फोर्टी नाइन। फिर उसके बाद माइनस, माइनस था माइनस लगा दिया, चार दो के आठ, आठ तीके चौबीस, तो ये हो जाएगा चौबीस और पूरे का बटा दो दो के चार। अब देखिए यक्स बराबर ये सेवन था, ये प्लस माइनस अंडर रूट उनचास में से चौबीस जाएगा तो चार में से पाँच गया यानी पाँच बच गया और यहाँ पे दो बच जाएगा, पच्चीस बच जाएगा और पूरे का बटा फोर बच जाएगा। ठीक है, अब देखिए पच्चीस को क्या लिख सकते हैं, पाँच गुणते पाँच अंडर रूट में, तो पाँच बाहर आ जाएगा, जोड़ा बन जाएगा ना, तो एक जोड़ा बाहर यानी एक पाँच बाहर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा x is equal to seven plus minus पच्चीस को लिख सकते हैं पाँच गुणे पाँच और पाँच का जोड़ा बन जाएगा तो एक पाँच बाहर आ जाएगा, यानी ये प्लस माइनस फाइव आ जाएगा अपान फोर। अब इसका मतलब ये है कि एक बार पाँच को प्लस में रखना है और एक बार पाँच को माइनस में रखना है, तो चलिए पाँच को प्लस में रखते हैं। हम लिखेंगे धनात्मक मान लेने पर, यानी x is equal to seven, पाँच को प्लस में लेना है तो seven plus five upon four और ये सात पाँच बारह हो जाएगा अपान फोर, कट जाएगा चार तीके बारह, यानी एक बार यक्स बराबर हमें मिलेगा थ्री। चलिए अब ऋणात्मक मान लेते हैं। ऋणात्मक मान लेने पर यानी पाँच को माइनस में लेते हैं तो ये हो जाएगा x is equal to seven minus five upon four, सात में से पाँच जाएगा बचेगा दो और नीचे बचा फोर, दो एक कम दो, दो दो के चार यानी एक बटे दो। इस तरह से यक्स के दो मान आ गए जो कि इस समीकरण के मूल हैं। अतः आप लिख देंगे अतः तीन तथा एक बटे दो समीकरण के मूल हैं। एक बार फिर से समझिए, आपको समीकरण दिया जाएगा, समीकरण में आपको ए, बी और सी का मान निकालना होगा। ए क्या होता है, जो यक्स स्क्वायर का गुणांक होता है उसे ए कहते हैं। बी क्या होता है, जो केवल यक्स है उसका गुणांक होता है उसे बी कहते हैं। और सी क्या होता है, जो सबसे लास्ट में होता है उसे सी कहते हैं। स्टेप वन इतना ही करना है। स्टेप टू में आपको सूत्र पता होना चाहिए, यक्स बराबर होता है minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. इसी में सबका मान रख देना है, यानी माइनस बी के स्थान पे, यानी ये माइनस पहले से था तो माइनस लगा देंगे। फिर हर बार आप ये काम करेंगे कि ब्रैकेट लगा लेंगे, बी का मान प्लस में होगा तब भी आप ब्रैकेट में ही रखेंगे ताकि आपको चिन्ह परिवर्तन करने में प्रॉब्लम ना हो।
तो यहाँ पे हमने b का मान रख दिया, फिर plus minus under root b square यानी बी स्क्वायर, बी का जो मान है उसका स्क्वायर करेंगे, फिर माइनस फोर लिखेंगे इंटू ए, ए का मान टू था, फिर इंटू करके सी है तो सी का मान थ्री था, फिर अपान में क्या है टू है, इंटू ए का मान यानी टू इंटू टू। फिर सब सॉल्व करते चले जाएंगे। दूसरी बात, आपको संख्या को अंडर रूट से बाहर निकालना आना चाहिए। यहाँ पे हमने 25 को कैसे निकाला है, यानी 25 को हम लिख सकते हैं पाँच गुणते पाँच, और अंडर रूट में जिसका जोड़ा बन जाता है अर्थात दो संख्याएं हो जाती हैं तो उसमें से एक संख्या प्लस माइनस के साथ बाहर आ जाती है। इसी तरह से हमने यहाँ पाँच को बाहर निकाल लिया है और फिर इसको सॉल्व किया है एक बार प्लस में और एक बार माइनस में, और हमें मान मिला है तीन तथा एक बटे दो, और यही समीकरण के मूल हैं। दूसरे प्रश्न पर चलता हूँ। तो आपको प्रश्न दिया गया है two x square plus x minus four is equal to zero. सबसे पहले स्टेप वन, स्टेप वन में हम ए बी और सी का मान निकालेंगे। तो हम लिखेंगे ए बराबर, ए क्या होता है जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है, गुणांक कितना है टू, तो ए का मान टू, फिर कामा बी बराबर, बी वो होता है जो केवल यक्स है उसका गुणांक है, और चूंकि यहाँ यक्स के साथ कोई संख्या नहीं लिखी इसका मतलब एक का गुणा है, ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ पे बी बराबर एक और कामा लगा के सी बराबर, सी सबसे लास्ट वाली संख्या होती है, चिन्ह के साथ लिया जाता है, यहाँ पे माइनस है तो ये माइनस का फोर। और फिर स्टेप टू में सूत्र लिखते हैं, सूत्र होता है यक्स बराबर minus b plus minus under root b square minus four a c पूरे का बटा टू ए। अब मान रखते हैं। अब हम देख रहे हैं कि x is equal to minus है तो हमने माइनस लगा लिया, ब्रैकेट में रखेंगे मान हर बार, चाहे प्लस में हो चाहे माइनस में। तो b का मान एक है, हमने ब्रैकेट लगा के ब्रैकेट में एक रख दिया, plus minus under root b square, b का मान कितना है एक और एक का स्क्वायर माइनस फोर, फोर लिख दिया इंटू ए, ए का मान है टू, फिर इंटू सी, सी का मान है माइनस फोर और पूरे का बटा टू इंटू ए का मान है टू, ठीक है। अब यक्स इज इक्वल टू ये माइनस अंदर जाएगा, माइनस का वन हो जाएगा, फिर प्लस माइनस अंडर रूट एक का स्क्वायर करेंगे एक ही आएगा, यहाँ पे भी माइनस है यहाँ पे भी माइनस है, माइनस माइनस का गुणा प्लस हो जाएगा, चार चौके सोलह, सोलह दो के बत्तीस और पूरे का बटा दो गुणे चार। आगे चलेंगे, x is equal to minus one plus minus under root बत्तीस एक तैंतीस और अपान फोर। अब इस तैंतीस को अंडर रूट से बाहर नहीं निकाला जा सकता, तो हम एक बार तैंतीस को प्लस में लेंगे और एक बार तैंतीस को माइनस में लेंगे, ठीक है, सॉरी अंडर रूट तैंतीस को एक बार प्लस में और एक बार अंडर रूट तैंतीस को माइनस में लेंगे। तो चलिए धनात्मक मान लेते हैं। तो धनात्मक मान लेने पर यानी यक्स बराबर ये माइनस का वन ये प्लस में लेना है, अर्थात प्लस अंडर रूट तैंतीस और पूरे का बटा फोर। तो अब इसको सॉल्व तो किया नहीं जा सकता ना, तो इसका मतलब ये पहला मूल है minus one plus under root तैंतीस बटे फोर। और फिर ऋणात्मक मान लेते हैं, तो ऋणात्मक मान लेने पर ये यक्स है बराबर माइनस का वन, ठीक है, ये अंडर रूट तैंतीस को अब की बार माइनस में लेना है, अंडर रूट तैंतीस पूरे का बटा फोर। अब इसको भी सॉल्व नहीं किया जा सकता, तो इसका मतलब आप लिख देंगे कि अतः अंडर यहाँ पे minus one plus under root तैंतीस बटे फोर तथा minus one minus under root तैंतीस बटे फोर समीकरण के मूल होंगे। मैं अगले प्रश्न पर चलता हूँ। अगला प्रश्न है four x square plus four under root three x plus three is equal to zero. ध्यान से समझिएगा, कई बार इस प्रश्न में छात्रों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, मैं पहले से बता दे रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा। एक बात और, केवल वीडियो देखने से कोई लाभ नहीं होने वाला। वीडियो जब ख़त्म हो जाए तो आप लोग अपने से एक बार इन सभी प्रश्नों को सॉल्व किया करिए, ठीक है, क्योंकि वीडियो देखते वक्त तो ऐसा लगता है कि सब कुछ समझ में आ रहा है, लेकिन जब खुद सॉल्व करने बैठते हैं तब प्रॉब्लम होने लगती है। तो इसे खुद से भी सॉल्व किया करिए, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले स्टेप वन, ये मैं आपको समझाने के लिए स्टेप लिखता हूँ ताकि आप समझ जाएं। ए का मान क्या होगा, यक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है, फोर। बी बराबर, बी का मान कितना होगा, यक्स का गुणांक कितना है, four under root three. C बराबर, सी का मान कितना होगा, लास्ट वाला थ्री। सभी पॉजिटिव हैं तो सभी पॉजिटिव में लिया। स्टेप टू, हमें क्या करना होता है कि हमें सूत्र में मान रखना है, अर्थात हमारा सूत्र होता है x is equal minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. अब ध्यान से समझिएगा, बहुत ज़्यादा ध्यान से समझिएगा। देखिए ये यक्स है, यक्स तो वैसे ही रहेगा, x is equal minus b, तो हम पहले माइनस लगा लेते हैं, ब्रैकेट भी लगा लेते हैं। बी का मान क्या है, four under root three, bracket बंद। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए प्लस माइनस, तो ये plus minus under root b square, ये बी का मान कितना है, फोर अंडर रूट थ्री, और इसका हो जाएगा स्क्वायर हो जाएगा। आगे क्या है कि माइनस है, फोर है, ए का मान रखना है तो ए का मान है फोर इंटू सी का मान रखना है तो सी का मान है थ्री, फिर पूरे का बटा है टू इंटू ए का मान कितना है फोर। अब देखिए करना क्या है यहाँ पे, तो ठीक है भाई, यक्स इज इक्वल टू ये माइनस अंदर जाएगा तो माइनस का फोर अंडर रूट थ्री हो जाएगा, फिर प्लस माइनस अंडर रूट। अब यहाँ पे प्रॉब्लम होगी, ध्यान से समझिए इसको कैसे सॉल्व करना है।
जब किसी संख्या का स्क्वायर होता है, जैसे दो का स्क्वायर है, तो इसका मतलब है कि दो का दो में गुणा करना है, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे चार अंडर रूट तीन का स्क्वायर है, इसे मैं ऊपर समझाता हूँ। तो इसका मतलब चार अंडर रूट थ्री का गुणा करना है फोर अंडर रूट थ्री में, ठीक है। फोर अंडर रूट थ्री का गुणा करना है फोर अंडर रूट थ्री में। स्क्वायर का मतलब होता है, जैसे दो का स्क्वायर था तो दो का दो में गुणा, वैसे ही फोर अंडर रूट थ्री का स्क्वायर था तो फोर अंडर रूट थ्री का फोर अंडर रूट थ्री में गुणा। अब ध्यान से समझिए, ये चार और तीन के बीच कोई चिन्ह नहीं है। जैसे मैं लिख दूं टू एक्स, तो अब दोनों के बीच कोई चिन्ह नहीं है। मैं कहूँ कि दोनों के बीच कोई चिन्ह नहीं है, लेकिन हम दोनों लोग जानते हैं, यानी आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं कि इन दोनों के बीच जब कोई चिन्ह नहीं है तो इसका मतलब है इन दोनों के बीच गुणा है जो लिखा नहीं गया है, यानी दो गुणते यक्स है, ठीक है। दो संख्याएं हैं तो इनके बीच क्या है, गुणा है। उसी प्रकार यहाँ पे देखिए चार और अंडर रूट तीन, ये दो संख्याएं हैं, इसका मतलब चार का गुणा है अंडर रूट थ्री में, फिर ये गुणता का निशान हमने पहले ही लगाया था तो इसको गुणे का निशान, फिर यहाँ पे भी वैसे ही है चार गुणते अंडर रूट थ्री, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सा अलग रूप में लिखते हैं। अलग रूप में कैसे लिखते हैं, यहाँ पे रफ कार्य की विशेष आवश्यकता है, यहाँ पे समझिएगा। ये चार है और ये चार है, चार गुणते चार को आसपास लिख लेते हैं, चार गुणते चार, और ये under root three under root three को एक पास लिख लेते हैं, तो अंडर रूट थ्री गुणते अंडर रूट थ्री, ठीक है। अब ध्यान से समझिए, जब दो संख्याएं हों जैसे अंडर रूट थ्री गुणते अंडर रूट थ्री, तो ये बन जाता है थ्री, ठीक है। उसी संख्या का अंडर रूट से उसी संख्या में गुणा कर दें तो वो फ्री हो जाती है, अंडर रूट से बाहर आ जाती है। यहीं पे under root two into under root two होता तो ये हो जाती टू, ठीक है। सेम संख्या अंडर रूट में हो और सेम संख्या से गुणा कर दीजिए तो वो संख्या अंडर रूट से बाहर आ जाती है। तो ये चार गुणते चार था, ऐसे ही रहेगा, और ये दोनों मिल करके यहाँ पे देखिए, ये दोनों मिल करके क्या बन जाती है, थ्री, तो ये हो जाएगी इंटू थ्री, और चार चौको सोलह और सोलह तिया अड़तालीस हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा फोर्टी एट, ठीक है। अगर नहीं समझ में आया है तो एक बार फिर से अपने से करके देख लीजिएगा। अब यहाँ पे मैं लिखूँगा फोर्टी एट, ठीक है। फिर माइनस है, माइनस रहेगा, चार चौको सोलह और सोलह तिया अड़तालीस, ये हो गया फोर्टी एट, पूरे का बटा टू इंटू फोर, आसान है। अब यहाँ पे देखिए, ये हो गया x is equal to minus four under root three, ये अड़तालीस प्लस में, ये अड़तालीस माइनस में, दोनों कट गए, बचा गया फोर अंडर रूट थ्री, इसका तो अस्तित्व ही समाप्त हो गया इधर वाला, नीचे का बच्चा है टू इंटू फोर। अब ध्यान से समझिएगा, ये फोर है इंटू में है, ये कट गया। मैंने कहा था ना कि दो संख्याएं होती है तो उनके बीच गुणा होता है, यानी चार और अंडर रूट तीन के बीच गुणा है, तो ये फोर गुणे में था कट गया, और यहाँ पे भी नीचे में गुणे में है, यानी चार से चार कट गया, हमें मिला है यक्स का मान minus under root three upon two. ठीक है, इसका मतलब यहाँ पे एक ही संख्या प्राप्त हुई है, जैसे कि हमें पहले प्रश्न को सॉल्व करने पर एक ही संख्या प्राप्त हुई थी। तो आप लिखेंगे यहाँ पर कि अतः समीकरण के मूल minus under root three upon two और फिर से तथा करके यही सेम संख्या लिख दीजिएगा minus under root three upon two होंगे। ठीक है, क्योंकि कम से कम दो मूल होते हैं। मैंने पिछले वीडियो में भी जब पहला प्रश्न सॉल्व किया था तो बताया था। ठीक है, अब मैं चलता हूँ अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है two x square plus x plus four. अब सबसे पहले यहाँ पे मैं स्टेप नहीं लिखूंगा, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे ए बराबर होगा टू, बी कामा बी बराबर होगा एक, कामा सी बराबर होगा फोर। अब हमारा सूत्र होता है x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. मान रखते हैं बी का मान, यानी x is equal to b का मान है माइनस पहले है तो ब्रैकेट लगाएंगे वन, फिर plus minus under root b square यानी एक का स्क्वायर, फिर माइनस चार गुणते ए, ए का मान है टू इंटू सी का मान है फोर, पूरे का बटा टू इंटू ए का मान कितना है टू। ठीक है, अब x is equal to minus अंदर जाएगा तो ये माइनस वन हो जाएगा, प्लस माइनस अंडर रूट एक का स्क्वायर करेंगे तो जाहिर सी बात है एक का स्क्वायर एक ही आएगा, माइनस चार दो के आठ, आठ चौको बत्तीस। ठीक है, तो ये हो गया थर्टी टू और नीचे हमारे पास बचा है टू इंटू टू यानी फोर। अब ध्यान से समझिए इस बात को कि x is equal to minus one था, माइनस वन रहेगा, प्लस माइनस अंडर रूट में देखिए ये एक प्लस में है और बत्तीस माइनस में है, तो बत्तीस में से एक घट जाएगा तो ये आएगा माइनस का इकतीस बटे फोर। और दुनिया की किसी भी विधि से, अर्थात यहाँ पे अभी के लिए प्रेजेंट टाइम में किसी भी विधि से अंडर रूट में माइनस इकतीस को बाहर नहीं निकाला जा सकता, यानी अंडर रूट में माइनस इकतीस एक काल्पनिक संख्या है। ठीक है, तो आप इसको लिखेंगे अतः यहाँ पे कि minus one plus minus under root minus इकतीस बटे फोर यह एक काल्पनिक संख्या है। एक बार आप इस संग, इसको लिखेंगे पूरा, उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे यह एक काल्पनिक संख्या है, अतः दिए गए समीकरण के मूलों का अस्तित्व नहीं है। ठीक है, तो ये दूसरा प्रश्न भी समाप्त हुआ। अब थोड़े से डाउट्स थे उनको क्लियर करते हैं। यहाँ पे जो पहला प्रश्न था, ये जो हमने पिछले वीडियो लेक्चर में सॉल्व किया था, इसमें एक प्रश्न पूछा था एक छात्र ने कि यहाँ पे दो से ही भाग क्यों दिया जा रहा है। तो भैया बहुत ध्यान से समझिए, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। हमारा उद्देश्य केवल इतना सा होता है कि ये जो यक्स का स्क्वायर है ना, ये फ्री हो जाए। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे दो है, तो अगर दो से भाग दे देंगे तो ये फ्री हो जाएगा। उसी तरह से यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी टू एक्स स्क्वायर था। हमारा उद्देश्य है कि हमें यक्स स्क्वायर चाहिए, यक्स स्क्वायर के साथ कोई भी संख्या नहीं होनी चाहिए। तो हम हर बार यक्स स्क्वायर को फ्री कर रहे थे। ऐसे प्रश्नों को हल करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, ठीक है, कम से कम तीन तरीकों से इन्हें आप हल कर सकते हैं, लेकिन मैंने आपको बहुत सटीक और सरल तरीका बताया है जहाँ पे आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। यक्स को फ्री कीजिए, उसके बाद इसका दूसरे वाले का आधा कीजिए और उसके आधे का स्क्वायर करके जोड़ दीजिए, घटा दीजिए, बात खत्म हो जाती है, ठीक है। तो फिर से समझ लीजिए कि यक्स में यहाँ पे पहले समीकरण में दो से इसलिए भाग दिया था क्योंकि हमें इस यक्स स्क्वायर को फ्री करना था। आगे की संख्याएं चाहे जो संख्या बन जाए हमें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें केवल यक्स स्क्वायर फ्री चाहिए। उसी तरह से यहाँ पे भी दो था तो इसलिए मैंने यहाँ पे भी दो से भाग किया था क्योंकि मुझे यक्स स्क्वायर फ्री चाहिए। आगे की ये दोनों संख्याएं क्या बन जाती हैं उससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, उन्हें मैं आगे चल के सॉल्व कर लूँगा, ठीक है। और यहाँ पे फोर था तो आप नोटिस करेंगे जो तीसरा प्रश्न मैंने सॉल्व किया था वहाँ पे मैंने फोर से भाग दिया था, ठीक है। और यहाँ पे टू था तो इस समीकरण में भी मैंने टू से ही भाग दिया था। पूरा का पूरा मिला के एक शब्द में आपको समझाऊं तो बात केवल इतनी सी है कि इस यक्स स्क्वायर को आपको फ्री करना है, आगे की संख्याएं चाहे जो बन जाएं उन्हें आप बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में आगे के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। एक बात और, दोनों तरह से इन सभी प्रश्नों को हल कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगले प्रश्न में मैं इस तरह के प्रश्नों को भी हल करना बताऊंगा। धन्यवाद।